त्योहारों का सीजन शुरू हो चुका है और त्योहारों की खुशियों में चार चांद लगाने के लिए SuperCoaching लेकर आ गया है ऑफर्स का महोत्सव सेल, जहां आपको मिलेंगे exclusive discount and offers on all SuperCoaching। तो अगर आप इन एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हैं तो अभी जाइए और ऑफर्स और डिस्काउंट्स का लाभ उठाइए। त्योहारों का सीजन शुरू हो चुका है और।
हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग। So finally we are live now. जल्दी से सभी लोगों को शेयर कर दो अपना ये session. Very good evening everyone. तो आज मैं आपको सिखाने वाली हूँ एक तरह के क्वेश्चंस यूपी के एग्जाम्स में काफी ऑलमोस्ट पूछ लिए जाते हैं, वो होते हैं बंदर की छलांग वाला, है ना। एक जैसे दो सिर पैर, वो सिर और टांगों वाला पूछ लिया जाता है, बंदर की छलांग वाला, हाथ मिलाने वाला, ये कुछ ऐसे क्वेश्चन है जो यूपी में पूछ लिए जाते हैं। तो आज मैं आपको बताने वाली हूँ बंदर की छलांग किस तरीके से बंदर लगाता है छलांग, ठीक है। तो चलो भाई, इसी के साथ पहले तो मैं आपको एक सेल के बारे में बता देती हूँ। ऑफर का महोत्सव चल रहा है जिसमें यूपी पुलिस कांस्टेबल आप 85% और 17% ऑफ के साथ 269 में अवेल कर सकते हैं। कोड मेरा यूज करके GARIMA Garima, description में लिंक दिया होगा, आप उसमें जाके इसको अवेल कर सकते हो, GARIMA, ठीक है। चलो भाई, अब देखते हैं कि कैसे बंदर उछलता है और क्या एक्चुअल में होता है। तो पहले तो मैं आपको दिखा देती हूँ भाई क्या होगा। पहले कुछ बेसिक बताती हूँ, ठीक है ना। हेड पहले आपको कुछ बेसिक बताती हूँ, उसके बाद सबसे पहले देखिए बेसिक क्या है। जैसे अगर आपको बोला जाए कि एक बंदर उछल के बार बार फिसल रहा है, उछल के बार बार फिसल रहा है, तो जब भी कभी एक मुकाम तो ऐसा आएगा कि उसे उसके टॉप पे पहुंचना है, वो पहुंच जाएगा। वो जब भी छलांग, अगर मान लीजिए उसकी छलांग लंबी है और फिसल कम रहा है, छलांग लंबी है फिसल कम रहा है, तो कभी तो कोई ऐसा मुकाम आएगा ना कि वो पहुंच जाएगा। जैसे कि, ठीक है ना। चलिए, तो अभी मेरे पास सामने क्लास क्यों नहीं ओपन हुई है, एक सेकंड बच्चों रुक जाना, मेरी क्लास स्टक हो रखी है। ओके ठीक है, है ना। तो।
Hello, am I audible now? Unmute नहीं बेटा, सेल डाउन हो गया आज। मुझे लग रहा है मेरा चार्जर खराब हो गया है, क्योंकि दोपहर वाली क्लास में भी ऑफ हुआ था तो ये चार्ज नहीं कर रहा, मुझे ऐसा लग रहा है, क्योंकि सेल तो नहीं डाले थे मैंने, ठीक है ना। चलिए, सो होपफुली आपको सही से दिखाई दे रहा होगा, वो मतलब सुनाई दे रहा होगा। अब देखिए मैं क्या बता रही थी कि मान लीजिए ये तीस फुट का लंबा एक पोल है, तीस फुट का लंबा एक पोल है, इसमें बंदर एक छलांग लगा रहा है फिर फिसल रहा है, छलांग लगा रहा है फिर फिसल रहा है, छलांग लगा रहा है फिर फिसल रहा है। एक वक्त ऐसा आएगा जब वो पोल के शीर्ष पर पहुंच जाएगा, पहुंच जाएगा ना, ठीक है। अब देखो यहां अगर मैं तुम्हें बंदर को दिखाऊं, देखो ये बेचारा बंदर नीचे बैठा हुआ है। अब मान लो ये एक बार उछलता है, कहां पहुंच गया, तीसरे नंबर पे पहुंच गया कि नहीं पहुंच गया। फिर से मान लो ये गिर जाता है, हालांकि बेचारा नीचे गिर गया, गिराना इसको यहां था। फिर से इसे अगर तुम ऊपर करोगे तो ये एक और ऊपर पहुंच गया। ऐसे करके देखो फिर से ये थोड़ा सा नीचे गिरेगा, फिर से तुम देखोगे तो ये एक और ऊपर पहुंच गया, फिर से तुम देखोगे अब ये फिर से ऊपर पहुंच गया, यानी ये मैंने गैप दे दिया है बीच में, ठीक है। यानी हर बार चढ़ा उतरा चढ़ा उतरा, अभी वो यहां तक पहुंच गया लास्ट में, यानी उसकी कश्मकश ऐसी चलती रहेगी, चढ़ेगा उतरेगा चढ़ेगा उतरेगा। एक टाइम ऐसा आएगा जब वो यहां पहुंच जाएगा। अगर वो तीन तीन फीट की छलांग लगा रहा है तो तीन फीट की छलांग अगर आपको दे रखी है तो एक छलांग आखिरी वाली ऐसी जरूर होगी जिसमें वो कहां पहुंच जाएगा, चाह कहां पहुंच जाएगा, वो तीस पर पहुंच जाएगा। अगर मान लीजिए एक बंदर हर बार तीन फीट की छलांग लगा के दो फीट फिसल रहा है, तीन फीट की छलांग लगा के दो फीट फिसल रहा है, तो वो एक एक फीट तो चढ़ रहा है ना हर बार, और चढ़ते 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 एक वो सत्ताईस पे पहुंच गया, तो सत्ताईस पे एक टाइम तो ऐसा आएगा, देखो यहां से क्लिक करेगा, लो भाई वो पहुंच गया शीर्ष पर। यही समय पूछा होता है हमसे, समझ में आया? तो वो अब कहां पहुंच गया, शीर्ष पर, और यही वाला समय हमसे पूछा होता है, ठीक है। अब मैं आपको बता दूं, <laughs> गेम लग रहा है, चलो कोई नहीं, गेम लग रहा है तो गेम ही खेल लेते हैं। अब बेटा ये बस एक तुम्हें एग्जाम्पल था कि बंदर ऐसे चढ़ रहा है उतर रहा है चढ़ रहा है, तो मैं आपको बोल दूं तीस फीट तो है ही है, इसमें बंदर तीन फीट की छलांग लगा रहा है, तीन फीट उछल रहा है और दो फीट गिर जा रहा है, दो फीट गिर रहा है, ठीक है। और मैं आपको बोल दूं वो तीन फीट एक सेकंड में उछलता है, ठीक है, और वो उसी सेकंड में, सेम सेकंड में फिसल जाता है, सेम सेकंड में फिसल जाता है। दो टाइप के सवाल आते हैं इसमें। देखो एक बंदर एक सेकंड में चढ़ भी गया तीन फीट और फिसल भी गया, तो वो एक फीट चढ़ पाया, यानी एक फीट चढ़ पाया कहां पे, एक फीट एक सेकंड में चढ़ गया वो।
तो वो इसका मतलब यहाँ से यहाँ, यहाँ से यहाँ 27 तक तो वो मशक्कत करता रहेगा ऐसे ही। आखिरी उसकी हमेशा एक छलांग ऐसी होगी जो फाइनल वाली होगी, ठीक है ना। <laughs> हाँ, फ्रॉग वाले सही है बिल्कुल, ठीक है, ये सेकंड है। तो अब यहाँ पे एक बात बता दो बच्चों, अगर उछल के एक सेकंड में और उसी सेकंड में गिर गया तो वो हर सेकंड में एक फीट चढ़ पा रहा है। हमेशा ध्यान रखना, ऐसे में आपको क्या करना है, जितनी भी छलांग होगी पहले उसे टोटल में से घटा देना। अब तुम ये बता दो 27 फुट चढ़ने में कितना टाइम लगाएगा, तो तुम कहोगे मैम 27 फुट चढ़ने में 27 सेकंड लगाएगा, क्योंकि हर सेकंड में एक फीट चढ़ रहा है। 27 तक तो ऐसे ही चढ़ेगा, चढ़ेगा उतरेगा चढ़ेगा, क्योंकि ये समय कब का है हमारे पास, चढ़ के उतरने का, चढ़ के उतरने का, चढ़ के उतरने का। और आखिरी एक छलांग ऐसी होगी एक सेकंड की कि वो एक सेकंड में 3 फीट चढ़ जाएगा, यानी 27 के बाद सीधे ऊपर उछला था, नहीं उछला था हमारा बंदर, तो बस करेक्ट आंसर इसका कितना आ जाएगा, 28 आ जाएगा। इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा 28, ठीक है ना। यस, इसकी शॉर्ट ट्रिक यही है कि आपको कुछ नहीं है तो समझा रही हूं पहले, अभी मैं दोनों कॉन्सेप्ट समझा रही हूँ। एक कॉन्सेप्ट और होता है इसमें, इसमें एक कॉन्सेप्ट देखो, दूसरा कॉन्सेप्ट क्या होता है कि यहां तो आपको बोल दिया कि एक सेकंड में उछल रहा है और अगले उसी सेकंड में सेम सेकंड में फिसल रहा है। एक मैं आपको सवाल दे दूं, 3 फीट वो एक सेकंड में चढ़ रहा है और 2 फीट वो फिसल रहा है अगले सेकंड में, एक सेकंड में, अगले सेकंड में फिसल रहा है। तो टोटल मिला के अब देखना क्या हुआ, अब वो इसका मतलब है 2 फीट और वो 3 फीट चढ़ के 2 फीट फिसल रहा है और समय कितना लग रहा है, 1 सेकंड और 1 सेकंड। अब उसे 1 फीट चढ़ने में 2 सेकंड लग रहे हैं, 1 फीट चढ़ने में 2 सेकंड लग रहे हैं। तो एक बात बताओ, वही वाली बात होगी, हमेशा ध्यान रखना टोटल में से उसकी छलांग घटा दो। 27 तक तो वो चढ़ेगा उतरेगा चढ़ेगा उतरेगा, तो 27 फीट को चढ़ने में उसे कितना लगेगा, 1 फीट बराबर 2, तो 27 बराबर 54, 27 दूनी 54 हो गए ना, तो 54 तक तो वो ऐसे करेगा और लास्ट की जो एक छलांग होगी 1 सेकंड की वो ऊपर पहुंच जाएगा, तो ये 55 हो जाएगा। तो इसकी दो बातें हो गई, ठीक है, कितना हो गया, ये दो बातें हो गई। कैसे हो गए बेटा, यहाँ वो इसमें क्या कर रहा था, एक सेकंड में उछला और उसी सेकंड में फिसल गया, तो ए, वो क्या कर रहा था, एक फीट की छलांग एक सेकंड में ही कर रहा था, तो इसका मतलब है 28, 27 तक 27 और 1 प्लस 28। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है, एक सेकंड में जा रहा है और एक सेकंड में फिसल रहा है, उसे 2 सेकंड लग रहे हैं एक फीट चढ़ने में, तो उसको इसका मतलब हो गया टोटल मिला के 27 चढ़ने में कितना लग जाएगा, 27 दूनी 54, बस 27 फीट तक चढ़ना है ना, 54 और एक सेकंड और लग जाएगा, तो उसे 55 सेकंड लग जाएगा, ठीक है। तो अभी इसका यही शॉर्ट ट्रिक है, यही है कि आपको क्या करना है। बेसिकली आपको बच्चों सिंपल एक चीज करनी है कि जब भी कभी आपको टोटल हाइट दे दी जाएगी उसमें से उसकी उछाल घटा दो, हाइट में से उसकी जितनी भी उछाल होगी, ठीक है ना, जैसे मान लो तीस फीट दे रखी है और उछाल तीन की है तो सत्ताईस बचा, और सत्ताईस तक की कैलकुलेशन आप ऐसे कर लोगे कितनी देर में चढ़ के उतर रहा है, चढ़ के उतर रहा है, और लास्ट वाली हमेशा उसको ऐड कर दोगे, लास्ट वाले को आप ऐड कर दोगे, बस यही इसका बेसिक है, यही इसका सब कुछ है, ठीक है ना। चलिए तो अभी तो मैं और बताऊंगी, अभी ऐसा नहीं है कि यहाँ खत्म हो रहा है, अभी मैं आपको सवाल कराऊंगी तो आपको और बेहतर तरीके से समझ में आएगा। जैसे देखिए एक सवाल है ये वाला, इसको करते हैं तब समझ में आएगा। देखो एक बंदर बारह मीटर ऊंचे चिकने खंभे पर चढ़ता है, वो पहले मिनट में दो मीटर चढ़ता है, तो देखो दो मीटर चढ़ रहा है, दो मीटर चढ़ रहा है और उतर कितना रहा है, माइनस करो, अगले मिनट में एक मीटर फिसल रहा है। पहले तो ये देखो दो मीटर चढ़ के एक मीटर फिसल गया, वो एक मीटर टोटल चढ़ पा रहा है और उसको समय कितना लग रहा है, पहले मिनट में चढ़ रहा है, दूसरे मिनट में फिसल रहा है, तो उसको टोटल मिला के एक मीटर में दो मिनट लग रहे हैं, उसको एक मीटर चढ़ने में दो मिनट लग रहे हैं, ठीक है। अब उसको एक मीटर चढ़ने में दो मिनट लगे, तो मैंने क्या कहा बारह मीटर का है ना, तो आखिरी छलांग तो उसकी हमेशा दो मीटर की होगी, तो दस तक वो चढ़ेगा उतरेगा चढ़ेगा उतरेगा, जिसकी कैलकुलेशन ये है, तो दस मीटर गुणा दो हो जाएगा भाई, दस मीटर गुणा दो, तो बीस मिनट में वो दस मीटर चढ़ जाएगा उतर जाएगा चढ़ जाएगा, फाइनल चढ़ जाएगा, और लास्ट की जो उसकी एक मिनट की छलांग होगी वो ऊपर पहुंच जाएगा। तो इसका करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, इक्कीस मिनट। तो इसका करेक्ट आंसर कितना आ जाएगा, इक्कीस मिनट। तो जल्दी से बता दो कि अभी समझ में आ गया ना सबको, ठीक है। तो इक्कीस minute is the correct answer. Hopefully कि अभी तो समझ आ गया होगा, ठीक है। चलो वेरी गुड इवनिंग, ठीक है। चलें भाई अगले एक और क्वेश्चन पे चलते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन और करते हैं इसका। देखो एक और है, कितने समय में एक बंदर साठ फीट लंबे पेड़ के शीर्ष को छू लेगा यदि वह एक सेकंड में तीन फीट उछलता है। पहले उसकी उछाल लिखो, तीन फीट उछलता है और तुरंत दो फीट गिर जाता है, तो वो एक फीट चढ़ रहा है और उसे समय कितना लग रहा है, एक सेकंड में, अगला सेकंड नहीं दिया, वो तीन फीट चढ़ के दो फीट उछल रहा है तुरंत, मतलब उसी वक्त। इसका मतलब है वो एक फीट चढ़ रहा है एक सेकंड में, एक फीट एक सेकंड में चढ़ रहा है। तो साठ फीट चढ़ने के लिए वो तीन फीट की छलांग तो उसकी आखिरी होगी, सत्तावन तक ऐसे ही होगा, चढ़ेगा उतरेगा चढ़ेगा उतरेगा, जो ये कैलकुलेशन है। तो एक फीट एक सेकंड, तो सत्तावन फीट कितने में हो जाएगा, सत्तावन फीट सत्तावन सेकंड में। और आखिरी उसकी एक सेकंड की तीन मीटर की छलांग या तीन फीट की छलांग होगी एक सेकंड में, तो टोटल मिला के कितना हो जाएगा, ये अट्ठावन हो जाएगा। तो टोटल मिला के कितना हो जाएगा, अट्ठावन हो जाएगा, ठीक है ना। तो करेक्ट आंसर क्या हो गया, अट्ठावन। होपफुली भाई इतने लाइक्स कम क्यों है, मैंने इतने सुंदर बंदर बनाया, तुम लोगों ने बंदर मतलब कितना सुंदर, पता है कितनी मेहनत से वो बंदर बनाया, इतना क्यूट, मुझे बहुत अच्छा लगता है वो बंदर, इसलिए मैं उसी से पढ़ती हूँ हमेशा। चलो इसको देख लेते हैं।
इसको देखते हैं इसका क्या हो जाएगा क्वेश्चन। एक बंदर 21 मीटर ऊंचे खंबे पर चढ़ता है, प्रथम मिनट में वह 2 मीटर चढ़ता है और अगले मिनट में 1 मीटर नीचे उतर जाता है। अगर वो यही जारी रखता है तो बंदर को खंबे के शीर्ष तक चढ़ाई करने के लिए कितने मिनट लगेंगे? बंदर को शीर्ष तक चढ़ने के लिए, ठीक है ना, ठीक है, कितने टाइम? देखो एक ये वही वाली बात हो गई, दो मीटर चढ़ रहा है, मुझे पता चल गया दो मीटर चढ़ रहा है तो उसको उन्नीस तक आपको चढ़ाना उतारना है, सीधी सीधी सी बात है, उन्नीस तक चढ़ाना उतारना, आखिरी छलांग तो हमेशा वो पहुंच ही जाएगा। अच्छा आपको क्या बोला गया, एक मिनट में दो मीटर चढ़ता है, दो मीटर चढ़ रहा है और अगले मिनट में उतर रहा है, तो वो दो चढ़ के एक उतर रहा है, एक मीटर चढ़ पा रहा है और समय कितना लग रहा है, दो मिनट, एक जाने में एक आने में, तो वो दो मिनट में एक मीटर चढ़ रहा है और उसे चढ़ना कहाँ है, उन्नीस तक जाना है, ऐसे फिसल के ऊपर फिसल के ऊपर उन्नीस तक, तो उन्नीस दूनी अड़तीस और लास्ट की एक मिनट की छलांग उसकी हो ही जाएगी, तो करेक्ट आंसर क्या आ जाएगा, उनतालीस इसका करेक्ट आंसर आ जाएगा। <laughs> ठीक है ना। चलें, रिकॉर्डर क्लास नहीं है अविनाश, जिंदा पढ़ा रही हूं मैं सामने। देखो मच्छर ने भी उसको बंदर पसंद आया तो उसने भी मेरे बिना किए, देखो मैं सामने खड़ी हूं, उसने चेंज कर दिया बोर्ड, देख पा रहे हो तुम लोग, ठीक है। तो इसी के साथ ये बंदर वाला कॉन्सेप्ट था, होपफुली कि आपको क्लियर हुआ होगा कि क्या करना है। दो तरह के कॉन्सेप्ट होते हैं, एक वो सेम टाइम फिसल जाता है और दूसरा कॉन्सेप्ट क्या होता है कि वो एक अगले सेकंड में फिसलता है। आपको टोटल जितनी भी ऊंचाई होगी उससे उसकी छलांग घटा देनी है और उससे निकाल देना है कितना चढ़ रहा है कितना उतर रहा है, बराबर रख के निकाल देना, लास्ट वाली अलग से जोड़ देना। Thank you so much everyone. Frog बोलो तो लाइक करो। <laughs> ठीक है, बंदर चढ़ेगा और बंदर उतरेगा, हाँ वही खत्म, tata bye bye. Very good evening आने वालों के लिए और जाने वालों के लिए वेरी गुड नाइट एवरीवन। अब हम मिलते हैं अपने कल के एक बजे, चार बजे और सवा दस, तीन सेशंस में मिलते हैं हम, एक एक नहीं तीन तीन बार मिलते हैं। चलो thank you so much, good night, take care everyone.